नमस्कार, स्वागत है आप सभी का exam location यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो Rajasthan police कांस्टेबल की भर्ती आई है 2021 की, उसके time management और kitne ghante padhai kare। ये क्या होता है कि सभी स्टूडेंट के सवाल होते हैं जो स्टार्टिंग में तैयारी करते हैं या फिर जिनको काफ़ी टाइम हो गया उनको तो काफ़ी एक्सपीरियंस भी हो जाता है। बाकी नए स्टूडेंट्स का काफ़ी ज़्यादा सवाल होते हैं कि सर हम kitne ghante padhe जिससे कि हमारा सिलेक्शन श्योर हो, यानी कि हम पूरा syllabus कवर कर सकें। जो एक परफेक्ट टाइम कि हाँ हमें इतने घंटे पढ़ेंगे तो हमारा इतने टाइम में हमारा पूरा syllabus complete हो जाएगा, उसके बारे में बात करेंगे। और दूसरा पॉइंट है हमारा time management, कि हम कैसे time manage करें जिससे कि आसानी से हमारा syllabus कवर हो। वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल नहीं करना। तो देखिए, सबसे पहली बात तो kitne ghante padhe, इस क्वेश्चन का आंसर स्वयं आपको ढूंढना पड़ेगा। ये कोई भी टीचर नहीं बता सकता है कि आप इतने घंटे पढ़ोगे तो आपका जो syllabus है वो पूरा होगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब आप कैसे ढूंढोगे? बोलोगे सर अगर हमें ही ढूंढना होता तो हम आपके पास क्यों आते। देखिए, सभी स्टूडेंट्स जितने भी होते हैं उनकी सबकी अलग-अलग क्षमताएं होती है, ठीक है। क्या पता सामने वाला दस घंटे पढ़ रहा है, लेकिन दस घंटे में वो इतना मैटर पढ़ रहा है कि आप उसे सात घंटे में ही पढ़ दो। फ़र्क है ना दोनों में, यानी कि वो दस घंटे पढ़ रहा है और आप सात घंटे, दोनों बराबर हो गया। तो आप ये देखिए कि आप कितना अचीव कर पाते हैं। अगर आप आठ घंटे पढ़ाई करते हैं तो उसमें कितना अचीव कर पाते हैं, ये एक मेन पॉइंट है। इसको आपको स्वयं को ढूंढना पड़ेगा। आप पढ़ के देखिए, तब देखिए कि हाँ मैं इतने घंटे पढ़ा तो मुझे कुछ आने भी लगा और मेरा syllabus भी कंप्लीट हो रहा है, मुझे समझ में आ रहा है। देखिए, syllabus को सबसे पहले तो डिवाइड कीजिए कि एक टारगेट फिक्स कीजिए आप कि जैसे मुझे rajasthan जी के पढ़नी है और उसके एक चैप्टर पढ़ना है, या फिर कुछ पेजेस हैं, मुझे बीस पेजेस पढ़ने हैं बुक के, जो भी है उसका टारगेट फिक्स कीजिए और उसको कंप्लीट कीजिए। उसमें देखिए आपको कितना टाइम लग रहा है। एक ये भी नहीं है कि आप बोल दो कि मैं तो दो चैप्टर पढ़ूंगा, ये मेरा टारगेट है, तो पूरे दिन उसी में लगे रहो, ऐसा भी नहीं है ना। तो अपना जो टारगेट है वो इतना ही लीजिए कि आप कम समय में आसानी से उसको कंप्लीट कर सको, जिससे आपको भी परेशानी ना हो। तो जैसे आपने कोई टारगेट लिख रहे कि मुझे एक चैप्टर कंप्लीट करना है, अब हर चैप्टर छोटा बड़ा होता है, कोई ज़्यादा छोटा है, कोई नॉर्मल है और कोई इतना बड़ा है कि उसको करने में दो दिन लग जाते हैं। तो ये आपको खुद को सोचना पड़ेगा। आप उसको पढ़ने बैठे और आपने उसको एक से डेढ़ घंटे में कंप्लीट कर लिया अच्छे से, आपको समझ में भी आ गया, ये हमारा कंप्लीट हो गया, तो नेक्स्ट सब्जेक्ट उठाइए। इस तरह कीजिए। अगर कोई चैप्टर बड़ा है, उसमें ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो उसका कुछ पार्ट छोड़ दीजिए आप, अगले दिन नेक्स्ट जो है उसमें कंप्लीट कीजिए आप। यानी कि अपना जो टारगेट है उसको पूरा करें और वो कितने टाइम में कर रहे हैं आप, ये होना चाहिए। देखिए, जो एक मोटा-मोटा मैं बता देता हूँ, अगर आप समय की पूछें तो आठ घंटे और नौ घंटे ये सफिशिएंट होते हैं पढ़ाई करने के लिए। बात ये होती है कि कौन स्टूडेंट कितना अचीव कर पाता है इस टाइम पीरियड में। कोई स्टूडेंट ऐसा होता है कि उसे थोड़ा सा धीरे समझ में आता है आराम से, तो वो इसमें प्लस कर सकता है अपने हिसाब से, भाई एक दो घंटे और जोड़ दूँ मैं। कोई स्टूडेंट ऐसा होता है कि वो इस टाइम में काफ़ी अच्छे से कवर कर सकता है, तो उसके लिए इतना टाइम बहुत है। और जो पुराने स्टूडेंट है उनका क्या है कि syllabus complete है पहले से ही, काफ़ी कुछ उन्हें नॉलेज है, तो वो क्या करते हैं कि अपना रिवीजन करते हैं, उसके लिए उनको इससे भी कम टाइम में वो आसानी से कर लेते हैं। तो ये अपना सम देखना पड़ेगा आपको कि हाँ मेरे लिए इतने घंटे सफिशिएंट है। देखिए मैं मानता हूँ कि आठ से नौ घंटे आपके syllabus complete करने के लिए काफ़ी अच्छे से सही है। इसमें आप अपना जो टाइम है वो डिवाइड कीजिए सब्जेक्ट वाइज और अपना पूरा सिलेबस को कंप्लीट कीजिए, ये होना चाहिए। ओके, और बाकी time management की कि उस टाइम को हम कैसे मैनेज करें, कब पढ़ें और कैसे शुरुआत करें। देखिए स्टार्टिंग में अगर आप शुरुआत कर दें, अब तो काफ़ी टाइम निकल चुका है वैसे तो, अगर फिर भी अगर आप अभी शुरुआत करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग में क्या कीजिए, आप टाइम जो है वो कम कीजिए, पाँच से छः घंटे टाइम लगाइए और सभी जो सब्जेक्ट हैं उसको पढ़िए थोड़ा-थोड़ा, धीरे-धीरे इसको टाइम को बढ़ाते जाइए, तो इससे आपको भी प्रेशर नहीं आएगा और आसानी से धीरे-धीरे आपका जो टाइम है वो बढ़ता चला जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप पहले तो कभी पढ़े नहीं हो, एकदम से पढ़ने बैठो और सोचो कि आज तो मैं दस घंटे पढ़ूँगा, पढ़ने बैठे हो और दो घंटे में वापस उठकर चल दिए कि नहीं होगा दस घंटे तो मुझसे। ऐसा नहीं होना चाहिए। शुरुआत में थोड़ा कम पढ़िए, धीरे-धीरे उसको बढ़ाते जाइए, इससे ज़्यादा अच्छा होता है और आप अच्छे से पढ़ भी पाते हैं, पूरा टारगेट अचीव कर पाते हैं आराम से। तो इस तरह से आप time manage कर सकते हैं। देखिए कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हो, ऐसे होते हैं जो मॉर्निंग टाइम में जल्दी उठकर पढ़ते हैं। उनका एक बेनिफिट है क्या, अगर वो चार बजे उठ गए, ठीक है, अगर वो पाँच बजे पढ़ने बैठते हैं और आठ बजे तक पढ़े, तीन घंटे तो उनके यहीं पर हो गए। अब उनको कॉन्फिडेंस काफ़ी आ जाता है कि हाँ तीन घंटे तो मैंने पढ़ाई कर चुका हूँ पहले ही, अब मुझे जो है पाँच घंटे और पढ़ने हैं, तो पूरा टाइम है उसके पास दिन का। अगर वो बारह बजे के बाद भी पढ़ने बैठेगा तो भी उसका पूरा टाइम आराम से निकलेगा। पाँच घंटे पढ़ना है, पाँच बजे तक वो पढ़ लेगा, छः बजे तक लगा लो, आराम से पढ़ लेगा, रात का टाइम भी बच गया। फिर वो रिवीजन भी कर सकता है, प्लस मॉक टेस्ट एक्स्ट्रा दे सकता है अपने सिलेबस से बाहर। सुबह पढ़ने का ये ज़्यादा फ़ायदा होता है।
मैं अपनी स्वयं की बात करता हूँ तो देखिए, अगर मैं सुबह सुबह एक घंटे भी पढ़ लूँ, चार बजे नहीं, पाँच बजे नहीं, अगर मैं सुबह सात या आठ बजे से भी पढ़ने बैठता हूँ, यानी कि जब हम रेडी हो जाते हैं एकदम उठकर, उसके बाद सबसे पहला काम जो है वो पढ़ने का हो, तो हमारा जो माइंड है वो पूरा सेट हो जाता है कि हाँ मुझे आज पढ़ाई करनी है। तो इससे क्या है कि हम ज़्यादा टाइम आसानी से निकाल पाते हैं। ये चीज़ आप भी करी के देखिएगा। कई बार ऐसा होता है कि आप दोपहर में पढ़ने बैठते हैं तो आपका मन ठीक से नहीं लग पाता है, तो उसका कारण यही होता है। अगर आप सुबह का एक घंटा भी निकालते हैं, उसके बाद में जो आपका माइंड है वो पढ़ने के हिसाब से सेट हो जाता है। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिए सभी स्टूडेंट्स, नए हों या पुराने हों। बाकी पुराने स्टूडेंट हैं उनको काफ़ी एक्सपीरियंस होता है तो उनको इतनी दिक्कत नहीं आती है। सिलेबस आपका आराम से कंप्लीट हो जाएगा अगर आप आठ से नौ घंटे की पढ़ाई करते हैं। एक मॉक टेस्ट जो है वो रोज़ दीजिए, उसमें टाइम लग सकता है। अगर एक दिन में नहीं दे पा रहे हैं तो हर दो दिन में ज़रूर दीजिए, यानी कि एक टेस्ट को दो दिन में कंप्लीट कीजिए। एक दिन हमने टेस्ट दे लिया, उसके बाद उसको एनालिसिस कीजिए, उस वो करना भी ज़रूरी है, तभी आपके क्वेश्चंस जो हैं वो सही होंगे और आपको भी पता चलेगा हाँ मेरी ये कमी है, तो उसमें ज़्यादा ध्यान दीजिए। फिर ये होना चाहिए। इस तरह से आप काफ़ी अच्छे से अपना syllabus complete कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में जो भी Rajasthan police की तैयारी कर रहे हैं। जो भी हमारे पास इन्फॉर्मेशन आती है उसको हम आपके साथ शेयर करेंगे। बाकी अगर आपके और कोई क्वेश्चंस हैं तो हमसे शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। धन्यवाद।